एलो गाइज बहुत दिन के बाद और एक नया वीडियो लेके आ रहा हूं तो इस बार ये मेरी टीवेस एंटॉक के बारे में हैं जो मैंने रिसेंटली यूज में परचेस की थी और मुझे न्यू लेने की फाइस थी पर जैसे मैंने उसका रिव्यू देखा था मतलब सुना गाड़ी को प्रावलम है ये प्रावलम ब्रेक का सब्सक्राइब का सब्सक्राइब कर दो तो इसको लेने के बाद अभी मेरे मुझे आड़ से मैंने modify करके रखा था और अभी मेरा इसको भी dream था मतलब कुछ तो change करेंगे मतलब standard नहीं चाहिए stock नहीं चाहिए तो यह मेरा वीडियो मेरी गाड़ी के बारे में होने वाला है तो इस वीडियो में देखते रहिए पहले कुछ cinematic shot दिखाऊंगा पादने explain करेंगा क्या क्या किया है कैसे कैसे किया है और यह पहले बोलेता हूँ यह जो गाड़ी में किया है मैं modification यह अभी इंडिया में किसी भी गाड़ी को नहीं है एंटॉक को नहीं है यह पहली गाड़ी है जिसको मैंने यह modification किया है और इंडिया में कहीं भी आपको कोई भी चेक कर लो आप आपको यह सब features उसमें नहीं मिलेंगे यह मेरे guarantee है तो वीडियो बहुत interesting होने वाला है देखते रहिए तो काईज यह है मेरे अंटॉक 125 bs6 version है यह 2021 model है यह इसको अभी 3 साल complete हो चुका है और यह इसका overall look है आप देखो तो talking about the modification पहली चीज़ आपे notice की होगी कि इसका paint job बिलकुल अलग है यह unique shade है यह actually जो swift desire को आया था alpine blue color limited edition उसका ही shade पर इसमें hyper shift pearls का mixture है इसका color change होता है रश्णी की हिसाब से अगर आप देखेंगे यहाँ पे green है और पीछे purple है तो मैं उल्टा जाओंगा तो यहाँ पे green और उदर purple आएगा देखें इसको आपको और भी description चाहिए तो मेरा और एक वीडियो में डाला था शॉट्स में होगा मेरे आप check out कर सकते हो तो यह मेरा पहला modification था जो अभी तक किसी भी एंट्टॉक पे नहीं था यह hyper shift pulse का तो coming to second point second point जो लोग मेरे subscriber है उन्होंने देखा होगा कि मेरी गाड़ी को आगे कौन सा डिस्क बिठाया है अगर आपको पता नहीं तो मैं दिखाए दे आपको दिखाऊंगा अभी देखें यह है CBR 250 का डिस्क आगे का front डिस्क है इसको छोटा आता है मैंने इसको 276 mm का यह लगाया है केलिपर वही है मांटिंग करके और इसका जो ब्रेकिंग पावर है ना माय गॉड़ सुपाब है तो अगर आप भी लगवाना चाहते हो तो आप ट्राय कर सकते हो यह मैंने मेरी हिसाब से ट्राय किया है क्योंकि इसका टायमेटर है अल्मोस्ट वह जीम टक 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 हता है तो उसका ही साइज का है देखिए यह मैंने कट कट किया है यह सिफ डिजाइन के लिए है कावा सकी टाइप का तो यह प्रेन आता है सीबेर को आप देखते हो सीबेर 250 का डिस्क है ओके अगली बात तो अगली बात जो था यह था अभी इसको नहीं देखते हैं तो इसको मैंने RGB डाला है अंदर से यह अभी तक इंडिया में किसी भी गाड़ी में नहीं है तो यह मैं आप ओलिडी मेरा वीडियो है आप देख लो कि मैंने चेंज करवाया है लाइट यह और जो लास्ट जो अभी तक कोई ट्राइ नहीं किया और करने वाला भी नहीं है मेरे को लगता है वो है यह यह पीछे का रियर डिस ब्रेक कि मैंने खुद से मेरी वैनत से फेट किया है किसी के पास भी लेट का काम वाम नहीं हुआ है सब मेरे हाथ कही कमल तो यह एसेंशल क्यूं है यह गाड़ी रुकती तो है पर और यह क्यूं रुकती है आपको पता नहीं शायत तो इसका मेरे निजन है इसको कॉमबी बेक है तो आगे का ब्रेक इंडेडनट है पर जब आप फिछे का ब्रेक अपला गरते हो तो गाड़ी कभी भी पिछे के बेच बेक 15 dürfen इसका इतना पर फाराब है कि वह आजे को कॉं होता है आप जब पीचे का अप्लाय करते हो तो यह बहुत डेंजरस है क्योंकि बारिश की सिजन में अगर रोड स्लिपर ही है तो आप गिर सकते हो आगया का ब्लेक लगके इसके लिए मैंने क्या किया उसको पीचे का डिस्प्रेट किया और यह जो है यह आप अंदर से देख आप लो यह पुरा मास्टर सिलिंडर में लगाया इसको तो यह सिफ इंडिपेंडन्ट है अभी यह यह लगा हूंगा तो सिफ मेरा पीचे का ब्रेक ही अपलाय हो जाएगा तो यह मैंने लगाया है पॉल्सर का यह डिस्प्लेट एंटॉक का जो आगया का था वही मैं है और तकिंग अबाट सम अब्डेट्स वीजर अब्डेट्स एज़ो पैनल है मैं था यह किया है कार्बन फइबर किया यह भी किया है और यह एंजिन गर्वी किया था इस जैस्ट पर वीजल अबडेट्स पाकी का सब अधीनों स्टॉक में है आप देख सकते हो तो गाइज ये हैं इंडिया की पहली वन एंड ओनली मॉडिफाइड एंड टॉक जो इस वक्त गोवा में मैंने बनाई है इसके बारे में आपके क्या व्यूज हैं आपका कुछ क्वेशन हैं आप कुछ हेल्प चाहिए जिगरिंद मॉडिफिकेशन आप मुझे कॉंटेक्ट कर सकते हो पर अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेर सब्सक्राइब जरूर करना और अपने दोस्तों क अपना अना चाहते हैं अपना चाहते हैं